उन्नीस सौ बानवे में इंडिया में एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक रिफॉर्म आया, liberalization. इस चक्कर में दुनिया भर की कंपनीज के लिए Bharat के दरवाजे खोल दिए गए और Bharat के आसमान को खोल दिया गया private airlines के लिए भी। अब इस खुले आसमान में एक प्राइवेट एयरलाइन आई, East-West Airlines, लेकिन खुलने के तीन साल के अंदर ही ये कंपनी बंद हो गई। व्हाट? इस एयरलाइन के founder थे केरला के एक businessman Thakiyudeen Abdul Wahid, जिन्होंने 3 Boeing के एयरक्राफ्ट लेके Mumbai se Kochi की फ्लाइट शुरू करवा के अपनी कंपनी को शुरू किया। लेकिन इस एयरलाइन में कुछ बातें अलग थी, या शायद अजीब भी। जहां पे ज्यादातर airlines cabin crew में लड़कियों को air hostess के रूप में रखते थे, लेकिन यहाँ पे Jawan Energetic लड़कों को cabin crew में रखा जाता था। और यही नहीं, ग्राउंड के operations को संभालने के लिए भी नए Jawan लड़कों को रखा गया। कोई दिक्कत नहीं है, बट थोड़ा अलग था। अरे और तो और पैसेंजर्स को एयरपोर्ट से टर्मिनल तक shuttle bus पे लेके जाया जाता था और उसके बाद उनको फ्री breakfast मतलब मुफ्त नाश्ता दिया जाता था। अब इन सब चीजों के चलते एयरलाइन एकदम से हिट हो गई, फेमस हो गई, लोग टिकटों की लाइन लगाने के लिए खड़े हो गए। लेकिन फिर हुआ एक हादसा। ऐसी अफवाहें थी कि East-West Airlines के founder ने 1993 के मुंबई ब्लास्ट में Dawood Ibrahim को फंडिंग दी थी और इसी बात के चलते उन्नीस सौ पचानवे में छोटा राजन के लोगों ने इसी founder की गोली मार के हत्या कर दी।